सामूहिक संकल्प शक्ति का ही परिणाम है। इतने बड़े देश में हर एक देशवासी ने खुद इस लड़ाई को लड़ने की ठानी है। ये पूरी मुहिम पीपल ड्रिवन है। साथियों, देशवासियों की संकल्प शक्ति के साथ एक और शक्ति इस लड़ाई में हमारी सबसे बड़ी ताकत है, वो है देशवासियों की सेवा शक्ति। वास्तव में इस महामारी के समय हम भारतवासियों ने ये दिखा दिया है कि सेवा और त्याग का हमारा विचार केवल हमारा आदर्श नहीं है, बल्कि भारत की जीवन पद्धति है। और हमारे यहाँ तो कहा गया है, सेवा परमो धर्मः। सेवा स्वयं में सुख है, सेवा में ही संतोष है। आपने देखा होगा कि दूसरों की सेवा में लगे व्यक्ति के जीवन में कोई डिप्रेशन या तनाव कभी नहीं दिखता। उसके जीवन में, जीवन को लेकर उसके नजरिए में भरपूर आत्मविश्वास, सकारात्मकता और जीवंतता प्रतिपल नजर आती है। साथियों, हमारे डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, सफाई कर्मी, पुलिसकर्मी, मीडिया के साथी, ये सब जो सेवा कर रहे हैं, उसकी चर्चा मैंने कई बार की है। मन की बात में भी मैंने उसका जिक्र किया है। सेवा में अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोगों की संख्या अनगिनत है। ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनाडु के सी मोहन। सी मोहन जी मदुरै में एक सैलून चलाते हैं। अपनी मेहनत की कमाई से इन्होंने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए पांच लाख रुपए बचाए थे, लेकिन इन्होंने ये पूरी राशि इस समय जरूरतमंदों, गरीबों की सेवा के लिए खर्च कर दी। इसी तरह अगरतला में ठेला चलाकर जीवन यापन करने वाले गौतम दास जी अपनी रोजमर्रा की कमाई की बचत में से हर रोज दाल चावल खरीदकर जरूरतमंदों को खाना खिला रहे हैं। पंजाब के पठानकोट से भी एक ऐसा ही उदाहरण मुझे पता चला। यहाँ दिव्यांग भाई राजू ने दूसरों की मदद से जोड़ी गई छोटी सी पूंजी से तीन हजार से अधिक मास्क बनवाकर लोगों में बांटे। भाई राजू ने इस मुश्किल समय में करीब 100 परिवारों के लिए खाने का राशन भी जुटाया। देश के सभी इलाकों से वीमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप के परिश्रम की भी अनगिनत कहानियां इन दिनों हमारे सामने आ रही है। गांवों में, छोटे कस्बों में हमारी बहनें, बेटियां हर दिन हजारों की संख्या में मास्क बना रही हैं। तमाम सामाजिक संस्थाएं भी इस काम में इनका सहयोग कर रही है। साथियो, ऐसे कितने ही उदाहरण हर दिन दिखाई और सुनाई पड़ रहे हैं। कितने ही लोग खुद भी मुझे नमो ऐप और अन्य माध्यमों के जरिए अपने प्रयासों के बारे में बता रहे हैं। कई बार समय की कमी के चलते मैं बहुत से लोगों का, बहुत से संगठनों का, बहुत सी संस्थाओं का नाम नहीं ले पाता हूँ। सेवा भाव से लोगों की मदद कर रहे ऐसे सभी लोगों की मैं प्रशंसा करता हूँ, उनका आदर करता हूँ, उनका तहे दिल से अभिनंदन करता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, एक और बात जो मेरे मन को छू गई है, वो है संकट की इस घड़ी में इनोवेशन। तमाम देशवासी गांवों से लेकर शहरों तक, हमारे छोटे व्यापारियों से लेकर स्टार्टअप तक, हमारी लैब्स कोरोना के खिलाफ लड़ाई में नएनए तरीके ईजाद कर रहे हैं, नएनए इनोवेशन कर रहे हैं। जैसे नासिक के राजेंद्र यादव का उदाहरण बहुत दिलचस्प है। राजेंद्र जी नासिक में सतना गांव के किसान हैं। अपने गांव को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए उन्होंने अपने ट्रैक्टर से जोड़कर एक सैनिटाइजेशन मशीन बना ली है और ये इनोवेटिव मशीन बहुत प्रभावी तरीके से काम कर रही है। इसी तरह मैं सोशल मीडिया में कई तस्वीरें देख रहा था। कई दुकानदारों ने दो गज की दूरी के लिए दुकान में बड़े पाइपलाइन लगा लिए हैं, जिसमें एक छोर से वो ऊपर से सामान डालते हैं और दूसरी छोर से ग्राहक अपना सामान ले लेते हैं। इस दौरान पढ़ाई के क्षेत्र में भी कई अलगअलग इनोवेशन शिक्षकों और छात्रों ने मिलकर किए हैं। ऑनलाइन क्लासेस, वीडियो क्लासेस, उसको भी अलगअलग तरीकों से इनोवेट किया जा रहा है। कोरोना की वैक्सीन पर हमारी लैब्स में जो काम हो रहा है, उस पर तो दुनिया भर की नजर है और हम सबकी आशा भी। किसी भी परिस्थिति को बदलने के लिए इच्छाशक्ति के साथ ही बहुत कुछ इनोवेशन पर भी निर्भर करता है। हजारों सालों की मानव जाति की यात्रा लगातार इनोवेशन से ही इतने आधुनिक दौर में पहुंची है। इसलिए इस महामारी पर जीत के लिए हमारे ये विशेष इनोवेशंस भी बहुत बड़ा आधार है। साथियो, कोरोना के खिलाफ लड़ाई का यह रास्ता लंबा है। एक ऐसी आपदा जिसका पूरी दुनिया के पास कोई इलाज ही नहीं है, जिसका कोई पहले का अनुभव ही नहीं है। तो ऐसे में नईनई चुनौतियां और उसके कारण परेशानियां हम अनुभव भी कर रहे हैं। ये दुनिया के हर कोरोना प्रभावित देश में हो रहा है और इसलिए भारत भी इससे अछूता नहीं है। हमारे देश में भी कोई वर्ग ऐसा नहीं है जो कठिनाई में न हो, परेशानी में न हो। और इस संकट की सबसे बड़ी चोट अगर किसी पर पड़ी है तो हमारे गरीब, मजदूर, श्रमिक वर्ग पर पड़ी है। उनकी तकलीफ, उनका दर्द, उनकी पीड़ा शब्दों में नहीं कही जा सकती। हम में से कौन ऐसा होगा जो उनकी और उनके परिवार की तकलीफों को अनुभव न कर रहा हो। हम सब मिलकर इस तकलीफ को, इस पीड़ा को बांटने का प्रयास कर रहे हैं। पूरा देश प्रयास कर रहा है। हमारे रेलवे के साथी दिन रात लगे हुए हैं। केंद्र हो, राज्य हो, स्थानीय स्वराज की संस्थाएं हो, हर कोई दिन रात मेहनत कर रहे हैं। जिस प्रकार रेलवे के कर्मचारी आज जुटे हुए हैं, वे भी एक प्रकार से अग्रिम पंक्ति में खड़े कोरोना वॉरियर्स ही है। लाखों श्रमिकों को ट्रेनों से और बसों से सुरक्षित ले जाना, उनके खाने पीने की चिंता करना, हर जिले में क्वारंटाइन केंद्रों की व्यवस्था करना, सभी की टेस्टिंग, चेकअप, उपचार की व्यवस्था करना, ये सब काम लगातार चल रहे हैं और बहुत बड़ी मात्रा में चल रहे हैं। लेकिन साथियों, जो दृश्य आज हम देख रहे हैं, इससे देश को अतीत में जो कुछ हुआ उसके अवलोकन और भविष्य के लिए सीखने का अवसर भी मिला है। आज हमारे श्रमिकों की पीड़ा में हम देश के पूर्वी हिस्से की पीड़ा को देख सकते हैं। जिस पूर्वी हिस्से में देश का ग्रोथ इंजन बनने की क्षमता है, जिसके श्रमिकों के बाहुबल में देश को नई ऊंचाई पर ले जाने का सामर्थ्य है, उस पूर्वी हिस्से का विकास बहुत आवश्यक है। पूर्वी भारत के विकास से ही देश का संतुलित आर्थिक विकास संभव है। देश ने जब मुझे सेवा का अवसर दिया, तभी से हमने पूर्वी भारत के विकास को प्राथमिकता दी है। मुझे संतोष है कि बीते वर्षों में इस दिशा में बहुत कुछ हुआ है और अब प्रवासी मजदूरों को देखते हुए बहुत कुछ नए कदम उठाना भी आवश्यक हो गया है और हम लगातार उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। जैसे कहीं श्रमिकों की स्किल मैपिंग का काम हो रहा है, कहीं स्टार्टअप्स इस काम में जुटे हैं, कहीं माइग्रेशन कमीशन बनाने की बात हो रही है। इसके अलावा केंद्र सरकार ने अभी जो फैसले लिए हैं, उससे भी गांवों में रोजगार, स्वरोजगार, लघु उद्योगों से जुड़ी विशाल संभावनाएं खुली हैं। ये फैसले इन स्थितियों के समाधान के लिए हैं आत्मनिर्भर भारत के लिए है। अगर हमारे गाँव आत्मनिर्भर होते, हमारे कस्बे, हमारे जिले, हमारे राज्य आत्मनिर्भर होते, तो अनेक समस्याओं ने वो रूप नहीं लिया होता जिस रूप में वो आज हमारे सामने खड़ी है। लेकिन अंधेरे से रोशनी की ओर बढ़ना मानव स्वभाव है। तमाम चुनौतियों के बीच मुझे खुशी है कि आत्मनिर्भर भारत पर आज देश में व्यापक मंथन शुरू हुआ है। लोगों ने अब इसे अपना अभियान बनाना शुरू किया है। इस मिशन का नेतृत्व देशवासी अपने हाथ में ले रहे हैं। बहुत से लोगों ने तो ये भी बताया है कि उन्होंने जोजो सामान उनके इलाके में बनाए जाते हैं, उनकी एक पूरी लिस्ट बना ली है। ये लोग अब इन लोकल प्रोडक्ट्स को ही खरीद रहे हैं और वोकल फॉर लोकल को प्रमोट भी कर रहे हैं। मेक इन इंडिया को बढ़ावा मिले, इसके लिए सब कोई अपनाअपना संकल्प जता रहा है। बिहार के हमारे एक साथी श्रीमान हिमांशु ने मुझे नमो ऐप पर लिखा है कि वो एक ऐसा दिन देखना चाहते हैं जब भारत विदेश से आने वाले आयात को कम से कम कर दे, चाहे पेट्रोल, डीजल, ईंधन का आयात हो, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का आयात हो, यूरिया का आयात हो या फिर खाद्य तेल का आयात हो। मैं उनकी भावनाओं को समझता हूँ। हमारे देश में कितनी ही ऐसी चीजें बाहर से आती हैं जिन पर हमारे ईमानदार टैक्स पेयर्स का पैसा खर्च होता है, जिनका विकल्प हम आसानी से भारत में तैयार कर सकते हैं। असम के सुदीप ने मुझे लिखा है कि वो महिलाओं के बनाए हुए लोकल बैम्बू प्रोडक्ट्स का व्यापार करते हैं और उन्होंने तय किया है कि आने वाले दो वर्ष में वे अपने बैम्बू प्रोडक्ट को एक ग्लोबल ब्रांड बनाएँगे। मुझे पूरा भरोसा है आत्मनिर्भर भारत अभियान इस दशक में देश को नई ऊंचाई पर ले जाएगा। मेरे प्यारे देशवासियो, कोरोना संकट के इस दौर में मेरी विश्व के अनेक नेताओं से बातचीत हुई है, लेकिन मैं एक सीक्रेट जरूर आज बताना चाहूँगा। विश्व के अनेक नेताओं की जब बातचीत होती है तो मैंने देखा इन दिनों उनकी बहुत ज्यादा दिलचस्पी योग और आयुर्वेद के संबंध में होती है। कुछ नेताओं ने मुझसे पूछा कि कोरोना के इस काल में ये योग और आयुर्वेद कैसे मदद कर सकते हैं। साथियो, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जल्द ही आने वाला है। योग जैसेजैसे लोगों के जीवन से जुड़ रहा है, लोगों में अपने स्वास्थ्य को लेकर जागरूकता भी लगातार बढ़ रही है।
अभी कोरोना संकट के दौरान भी ये देखा जा रहा है कि हॉलीवुड से हरिद्वार तक घर में रहते हुए लोग योग पर बहुत गंभीरता से ध्यान दे रहे हैं। हर जगह लोगों ने योग और उसके साथसाथ आयुर्वेद के बारे में और ज्यादा जानना चाहा है, उसे अपनाना चाहा है। कितने ही लोग जिन्होंने कभी योग नहीं किया, वे भी या तो ऑनलाइन योग क्लास से जुड़ गए हैं या फिर ऑनलाइन वीडियो के माध्यम से भी योग सीख रहे हैं। सही में योग कम्युनिटी, इम्यूनिटी और यूनिटी सबके लिए अच्छा है। साथियो, कोरोना संकट के इस समय में योग आज इसलिए भी ज्यादा अहम है क्योंकि ये वायरस हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को सबसे अधिक प्रभावित करता है। योग में तो रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत करने वाले कई तरह के प्राणायाम हैं, जिनका असर हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं। ये टाइम टेस्टेड टेक्निक्स हैं, जिसका अपना अलग महत्व है। कपालभाति और अनुलोम विलोम प्राणायाम से अधिकतर लोग परिचित होंगे, लेकिन भस्त्रिका, शीतली, भ्रामरी जैसे कई प्राणायाम के प्रकार हैं, जिसके अनेक लाभ भी हैं। वैसे आपके जीवन में योग को बढ़ाने के लिए आयुष मंत्रालय ने भी इस बार एक अनोखा प्रयोग किया है। आयुष मंत्रालय ने माय लाइफ माय योग नाम से अंतर्राष्ट्रीय वीडियो ब्लॉग उसकी प्रतियोगिता शुरू की है। भारत ही नहीं, पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगिता में हिस्सा ले सकते हैं। इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीन मिनट का एक वीडियो बना करके अपलोड करना होगा। इस वीडियो में आप जो योग या आसन करते हो, वो करते हुए दिखाना है और योग से आपके जीवन में जो बदलाव आया है, उसके बारे में भी बताना है। मेरा आपसे अनुरोध है, आप सभी इस प्रतियोगिता में अवश्य भाग लें और इस नए तरीके से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में आप हिस्सेदार बनिए। साथियो, हमारे देश में करोड़ों करोड़ गरीब दशकों से एक बहुत बड़ी चिंता में रहते आए हैं। अगर बीमार पड़ गए तो क्या होगा, अपना इलाज कराएं या फिर परिवार के लिए रोटी की चिंता करें। इस तकलीफ को समझते हुए, इस चिंता को दूर करने के लिए ही करीब डेढ़ साल पहले आयुष्मान भारत योजना शुरू की गई थी। कुछ ही दिन पहले आयुष्मान भारत के लाभार्थियों की संख्या एक करोड़ के पार हो गई है। एक करोड़ से ज्यादा मरीज मतलब देश के एक करोड़ से अधिक परिवारों की सेवा हुई है। एक करोड़ से ज्यादा मरीज का मतलब क्या होता है मालूम है? एक करोड़ से ज्यादा मरीज मतलब नॉर्वे जैसा देश, सिंगापुर जैसा देश उसकी जो टोटल जनसंख्या है, उससे दो गुना लोगों को मुफ्त में इलाज दिया गया है। अगर गरीबों को अस्पताल में भर्ती होने के बाद इलाज के लिए पैसे देने पड़ते, इनका मुफ्त इलाज नहीं हुआ होता, तो उन्हें एक मोटा मोटा अंदाज है, करीब करीब चौदह हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा अपनी जेब से खर्च करने पड़ते। आयुष्मान भारत योजना ने गरीबों के पैसे खर्च होने से बचाए हैं। मैं आयुष्मान भारत के सभी लाभार्थियों के साथसाथ मरीजों का उपचार करने वाले सभी डॉक्टरों, नर्सेस और मेडिकल स्टाफ को भी बधाई देता हूं। आयुष्मान भारत योजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेषता पोर्टेबिलिटी की सुविधा भी है। पोर्टेबिलिटी ने देश को एकता के रंग में रंगने में भी मदद की है। यानी बिहार का कोई गरीब अगर चाहे तो उसे कर्नाटका में भी वही सुविधा मिलेगी जो उसे अपने राज्य में मिलती। इसी तरह महाराष्ट्र का कोई गरीब चाहे तो उसे इलाज की वही सुविधा तमिलनाडु में मिलती। इस योजना के कारण किसी क्षेत्र में जहां स्वास्थ्य की व्यवस्था कमजोर है, वहां के गरीब को देश के किसी भी कोने में उत्तम इलाज कराने की सहूलियत मिलती है। साथियो, आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि एक करोड़ लाभार्थियों में से 80 प्रतिशत लाभार्थी देश के ग्रामीण इलाकों के हैं। इनमें भी करीब करीब 50 प्रतिशत लाभार्थी हमारी माताएं, बहनें और बेटियां हैं। इन लाभार्थियों में ज्यादातर लोग ऐसी बीमारियों से पीड़ित थे जिनका इलाज सामान्य दवाओं से संभव नहीं था। इनमें से 70 प्रतिशत लोगों की सर्जरी की गई है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी तकलीफों से इन लोगों को मुक्ति मिली है। मणिपुर के चुराचांदपुर में छह साल के बच्चे केलेनसांग, उसको भी इसी तरह आयुष्मान योजना से नया जीवन मिला है। केलेनसांग को इतनी छोटी उम्र में ब्रेन की गंभीर बीमारी हो गई। इस बच्चे के पिता दिहाड़ी मजदूर हैं और मां बुनाई का काम करती हैं। ऐसे में बच्चे का इलाज कराना बहुत कठिन हो रहा था, लेकिन आयुष्मान भारत योजना से अब उनके बेटे का मुफ्त इलाज हो गया है। कुछ इसी तरह का अनुभव पुडुचेरी की अमूर्था वल्ली जी का भी है। उनके लिए भी आयुष्मान भारत योजना संकट मोचक बनकर आई है। अमूर्था वल्ली जी के पति की हार्ट अटैक से दुखद मृत्यु हो चुकी है। उनके 27 साल के बेटे जीवा को भी हार्ट की बीमारी थी। डॉक्टर्स ने जीवा के लिए सर्जरी की सलाह दी थी, लेकिन दिहाड़ी मजदूरी करने वाले जीवा के लिए अपने खर्च से इतना बड़ा ऑपरेशन करवाना संभव ही नहीं था। लेकिन अमूर्था वल्ली ने अपने बेटे का आयुष्मान भारत योजना में रजिस्ट्रेशन करवाया और नौ दिनों बाद बेटे जीवा के हार्ट की सर्जरी भी हो गई। साथियों, मैंने आपको सिर्फ तीन चार घटनाओं का जिक्र किया है। आयुष्मान भारत से तो ऐसी एक करोड़ से अधिक कहानियां जुड़ी हुई हैं। ये कहानियां जीते जागते इंसानों की हैं, दुख तकलीफ से मुक्त हुए हमारे अपने परिवारजनों की हैं। आपसे मेरा आग्रह है, कभी समय मिले तो ऐसे व्यक्ति से जरूर बात करिएगा जिसने आयुष्मान भारत योजना के तहत अपना इलाज कराया हो। आप देखेंगे कि जब एक गरीब बीमारी से बाहर आता है तो उसमें गरीबी से लड़ने की भी ताकत नजर आने लगी है। और मैं हमारे देश के ईमानदार टैक्स पेयर से कहना चाहता हूं, आयुष्मान भारत योजना के तहत जिन गरीबों का मुफ्त इलाज हुआ है, उनके जीवन में जो सुख आया है, संतोष मिला है, उस पुण्य के असली हकदार आप भी हैं। हमारा ईमानदार टैक्स पेयर भी इस पुण्य का हकदार है। मेरे प्यारे देशवासियो, एक तरफ हम महामारी से लड़ रहे हैं तो दूसरी तरफ हमें हाल में पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में प्राकृतिक आपदा का भी सामना करना पड़ा है। पिछले कुछ हफ्तों के दौरान हमने पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में सुपर साइक्लोन अम्फान का कहर देखा। तूफान से अनेकों घर तबाह हो गए, किसानों को भी भारी नुकसान हुआ। हालात का जायजा लेने के लिए मैं पिछले हफ्ते उड़ीसा और पश्चिम बंगाल गया था। पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के लोगों ने जिस हिम्मत और बहादुरी के साथ हालात का सामना किया है, प्रशंसनीय है। संकट की इस घड़ी में देश भी हर तरह से वहां के लोगों के साथ खड़ा है। साथियो, एक तरफ जहां पूर्वी भारत तूफान से आई आपदा का सामना कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ देश के कई हिस्से टिड्डियों या लोकस्ट के हमले से प्रभावित हुए हैं। इन हमलों ने फिर हमें याद दिलाया है कि ये छोटा सा जीव कितना नुकसान करता है। टिड्डी दल का हमला कई दिनों तक चलता है, बहुत बड़े क्षेत्र पर इसका प्रभाव पड़ता है। भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो, कृषि विभाग हो, प्रशासन भी इस संकट के नुकसान से बचने के लिए, किसानों की मदद करने के लिए आधुनिक संसाधनों का भी उपयोग कर रहा है, नएनए आविष्कार की तरफ भी ध्यान दे रहा है। और मुझे विश्वास है कि हम सब मिलकर के हमारे कृषि क्षेत्र पर ये जो संकट आया है, उससे भी लोहा लेंगे, बहुत कुछ बचा लेंगे।
मेरे प्यारे देशवासियो, कुछ दिन बाद ही 5 जून को पूरी दुनिया विश्व पर्यावरण दिवस मनाएगी। विश्व पर्यावरण दिवस पर इस साल की थीम है बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता। वर्तमान परिस्थितियों में यह थीम विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। लॉकडाउन के दौरान पिछले कुछ हफ्तों में जीवन की रफ्तार थोड़ी धीमी जरूर हुई है, लेकिन इससे हमें अपने आसपास प्रकृति की समृद्ध विविधता को, जैव विविधता को करीब से देखने का अवसर भी मिला है। आज कितने ही ऐसे पक्षी जो प्रदूषण और शोर-शराबे में ओझल हो गए थे, सालों बाद उनकी आवाज को लोग अपने घरों में सुन रहे हैं। अनेक जगहों से जानवरों के उन्मुक्त विचरण की खबरें भी आ रही हैं। मेरी तरह आपने भी सोशल मीडिया में जरूर इन बातों को देखा होगा, पढ़ा होगा। बहुत लोग कह रहे हैं, लिख रहे हैं, तस्वीरें साझा कर रहे हैं कि वो अपने घर से दूरदूर पहाड़ियां देख पा रहे हैं, दूरदूर जलती हुई रोशनी देख रहे हैं। इन तस्वीरों को देखकर कई लोगों के मन में ये संकल्प उठा होगा, क्या हम उन दृश्यों को ऐसे ही बना रख सकते हैं? इन तस्वीरों ने लोगों को प्रकृति के लिए कुछ करने की प्रेरणा भी दी है। नदियां सदा स्वच्छ रहें, पशु पक्षियों को भी खुलकर जीने का हक मिले, आसमान भी साफ सुथरा हो, इसके लिए हम प्रकृति के साथ तालमेल बिठाकर जीवन जीने की प्रेरणा ले सकते हैं। मेरे प्यारे देशवासियो, हम बारबार सुनते हैं, जल है तो जीवन है, जल है तो कल है, लेकिन जल के साथ हमारी जिम्मेवारी भी है। वर्षा का पानी, बारिश का पानी, ये हमें बचाना है। एकएक बूंद को बचाना है। गांवगांव वर्षा के पानी को हम कैसे बचाएं, परंपरागत बहुत सरल उपाय हैं। उन सरल उपाय से भी हम पानी को रोक सकते हैं। पांच दिन, सात दिन भी अगर पानी रुका रहेगा तो धरती माँ के पास बुझाएगा, पानी फिर जमीन में जाएगा, वही जल जीवन की शक्ति बन जाएगा। और इसलिए इस वर्षा ऋतु में हम सबका प्रयास रहना चाहिए कि हम पानी को बचाएं, पानी को संरक्षण करें। मेरे प्यारे देशवासियो, स्वच्छ पर्यावरण सीधे हमारे जीवन, हमारे बच्चों के भविष्य का विषय है। इसलिए हमें व्यक्तिगत स्तर पर भी इसकी चिंता करनी होगी। मेरा आपसे अनुरोध है कि इस पर्यावरण दिवस पर कुछ पेड़ अवश्य लगाएं और प्रकृति की सेवा के लिए कुछ ऐसा संकल्प अवश्य लें जिससे प्रकृति के साथ आपका हर दिन का रिश्ता बना रहे। हाँ, गर्मी बढ़ रही है, इसलिए पक्षियों के लिए पानी का इंतजाम करना मत भूलिएगा।
साथियों, हम सबको ये भी ध्यान रखना होगा कि इतनी कठिन तपस्या के बाद, इतनी कठिनाइयों के बाद देश ने जिस तरह हालत संभाला है, उसे बिगड़ने नहीं देना है। हमें इस लड़ाई को कमजोर नहीं होने देना है। हम लापरवाह हो जाएं, सावधानी छोड़ दें, ये कोई विकल्प नहीं है। कोरोना के खिलाफ लड़ाई अब भी उतनी ही गंभीर है। आपको, आपके परिवार को कोरोना से अभी भी उतना ही गंभीर खतरा हो सकता है। हमें हर इंसान की जिंदगी को बचाना है, इसलिए दो गज की दूरी, चेहरे पर मास्क, हाथों को धोना, इन सब सावधानियों का वैसे ही पालन करते रहना है जैसे अभी तक करते आए हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि आप अपने लिए, अपनों के लिए, अपने देश के लिए ये सावधानी जरूर रखेंगे। इसी विश्वास के साथ आपके उत्तम स्वास्थ्य के लिए मेरी हार्दिक शुभकामनाएं हैं। अगले महीने फिर एक बार मन की बात अनेक नए विषयों के साथ जरूर करेंगे। धन्यवाद।
പ്രധാനമന്ത്രിയുടെ മൻ കി ബാത്ത് ആണ് ഇതുവരെ കേട്ടത്. ആ, തൊഴിൽ മേഖല സജീവമാക്കാനുള്ള നടപടികൾ സ്വീകരിക്കുന്നു. ഘട്ടം ഘട്ടമായി ലോക്ക്ഡൌൺ അവസാനിച്ചുകൊണ്ട് രാജ്യം തുറക്കുകയാണ്. ആ ഘട്ടത്തിൽ ആ, വലിയ ജാഗ്രത പാലിക്കണമെന്ന മുന്നറിയിപ്പ് തന്നെയാണ് പ്രധാനമന്ത്രി നൽകുന്നത്. അതോടൊപ്പം തന്നെ സ്വയം പര്യാപ്തതയിലേക്ക് രാജ്യം ഘട്ടം ഘട്ടമായി നീങ്ങുകയാണ്. വ്യവസായങ്ങൾ മെല്ലെ മെല്ലെ തിരിച്ചു വരുന്നു. രാജ്യത്ത് ആഗോള ബ്രാൻഡുകൾ രാജ്യത്ത് വികസിപ്പിക്കേണ്ടതുണ്ട്. മാത്രമല്ല കൊറോണയെ നേരിടുന്നതുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് പ്രതിരോധശേഷി വർദ്ധിപ്പിക്കേണ്ടതുണ്ട്. അതിന് ആ യോഗയും ആയുർവേദവും ഒക്കെ പ്രോത്സാഹിപ്പിക്കേണ്ടതുണ്ട് എന്നതടക്കമുള്ള കാര്യങ്ങളാണ് പ്രധാനമന്ത്രി പറഞ്ഞത്.
തീർച്ചയായും അസാധാരണമായ ഒരു സാഹചര്യത്തിലൂടെയാണ് രാജ്യം കടന്നു പോകുന്നത്. രാജ്യത്തെ ജനസംഖ്യ മറ്റ് രാജ്യങ്ങളുമായി താരതമ്യം ചെയ്യുമ്പോൾ ഏറെ അധികമാണ്. അതുകൊണ്ട് തന്നെ ഈ ഒരു വ്യാപനത്തെ നമ്മൾ കരുതലോടുകൂടി തന്നെ നോക്കിക്കാണണം എന്നുള്ളതാണ്. ഇനിയിപ്പോൾ ഇളവുകൾ വരാൻ പോകുന്നു. ആ ഇളവുകളെ വളരെ കരുതലോടുകൂടി ഉപയോഗിക്കണം എന്നാണ് പ്രധാനമന്ത്രി പറഞ്ഞത്. തൊഴിലാളികൾക്ക്, വ്യവസായികൾക്കൊക്കെ രാജ്യത്ത് വലിയ രീതിയിലുള്ള ബുദ്ധിമുട്ട് അനുഭവപ്പെടുന്നുണ്ട്. സ്വയം പര്യാപ്തതയിലേക്ക് രാജ്യം നീങ്ങിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. അതിനുള്ള പദ്ധതികൾ തയ്യാറാക്കിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. രാജ്യം തൊഴിലാളികൾക്കും പാവപ്പെട്ടവർക്കും ഒപ്പമാണ്. ഒറ്റക്കെട്ടായി തന്നെ ഈ പ്രതിസന്ധിയെ നേരിടും എന്നാണ് പ്രധാനമന്ത്രി വ്യക്തമാക്കിയത്.
ഒരു കോടി പേർക്ക് സൗജന്യമായി ചികിത്സ നൽകാൻ കഴിഞ്ഞു എന്നാണ് പ്രധാനമന്ത്രി ഇപ്പോൾ വിശദീകരിക്കുന്നത്. കോവിഡിനെ ജനതയാണ് നേരിടുന്നത്. ആ, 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 ആ കോവിഡ് പ്രതിസന്ധി എല്ലാ വിഭാഗത്തെയും ബാധിച്ചിട്ടുമുണ്ട് എന്നുകൂടി ആ, പ്രധാനമന്ത്രി വിശദീകരിക്കുന്നു. എന്തായാലും ഇതിന്റെ വിശദാംശങ്ങളുമായി രാധാകൃഷ്ണൻ കൂടി ചേരുന്നുണ്ട്. രാധാകൃഷ്ണൻ, ആ, രാജ്യം തുറക്കുന്നു, ഘട്ടം ഘട്ടമായി ആ, രാജ്യം ആ, എല്ലാ ആ, ഫാക്ടറികളും മറ്റ് വ്യവസായ സ്ഥാപനങ്ങളും എല്ലാം തുറന്നു പ്രവർത്തിക്കാൻ പോകുന്നു. പക്ഷേ അതീവ ജാഗ്രത പാലിക്കേണ്ടതുണ്ട്. വെല്ലുവിളി ഇപ്പോഴും മുന്നിലുണ്ട്. ഗുരുതരമായ അവസ്ഥ തന്നെ ഇപ്പോഴും തുടരുന്നുണ്ട് എന്ന് തന്നെയാണല്ലോ പ്രധാനമന്ത്രി പറഞ്ഞു വെക്കുന്നത്. എന്താണ് വിശദാംശങ്ങൾ?
ആം, തീർച്ചയായിട്ടും ഹർഷൻ സൂചിപ്പിച്ചതുപോലെ തന്നെ പ്രധാനമന്ത്രി പറഞ്ഞു വെക്കുന്നത് രാജ്യം ആ, ഈ ലോക്ക്ഡൌണിൽ നിന്നും പിന്മാറ്റം തുടങ്ങിയിരിക്കുന്നത് പ്ര- പ്രതിസന്ധിയെ ആ, അതിജീവിച്ചതിന് ശേഷമല്ല എന്ന് അദ്ദേഹം വ്യക്തമാക്കുന്നു. പ്രതിസന്ധി ഇപ്പോഴും മുന്നിലുണ്ട്. പ്രതിസന്ധി ഇപ്പോൾ മുന്നിലുണ്ട് എന്ന് മാത്രമല്ല പ്രതിസന്ധി ഏതൊക്കെ വിധത്തിലുള്ള പ്രഹരം ഏൽപ്പിക്കും എന്നതിനെ സംബന്ധിച്ച് ഇപ്പോഴും യാതൊരു തരത്തിലുള്ള ബോധ്യവും ഇല്ല എന്ന അനിശ്ചിതത്വം പ്രധാനമന്ത്രി വ്യക്തമാക്കുന്നു ആ, എന്നതാണ്. രാജ്യം ഏതായാലും ആ, തുറന്നേ മതിയാകൂ സാമ്പത്തിക മേഖല തിരിച്ചു വന്നേ മതിയാകൂ ഇതിനു വേണ്ടിയിട്ടുള്ള ശ്രമങ്ങളാണ് പോകുന്നത്. ഇങ്ങനെ രാജ്യം ആ, തുറക്കാനായി ആ, തീരുമാനിക്കുന്ന ഘട്ടത്തിൽ ജനങ്ങൾ ഉത്തരവാദിത്വ ബോധത്തോടു കൂടി ഈ ആ, സ്വാതന്ത്ര്യത്തെ ഉപയോഗിക്കണം എന്ന നിർദ്ദേശമാണ് ഏറ്റവും അടിസ്ഥാനമായി പ്രധാനമന്ത്രി ആ, മുന്നോട്ട് വെച്ചിരിക്കുന്നത്. വലിയ വെല്ലുവിളികൾ ഉണ്ടാകാനുള്ള സാധ്യതയുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് ആ, ജനങ്ങൾ എല്ലാവിധത്തിലുള്ള നിയന്ത്രണ പ്രതിരോധ സംവിധാനങ്ങളും ഉപയോഗിക്കുകയും ആ, പൊതു പരിശോധനകളോടക്കം സഹകരിക്കുകയും ഒരു പൊതു ആ, മാനദണ്ഡം ഈ കോവിഡുമായി ബന്ധപ്പെട്ടിട്ടുള്ള പ്രവർത്തനത്തിൽ ആ, രൂപപ്പെടുത്തുകയും സ്വയം രൂപപ്പെടുത്തുകയും ചെയ്യണം എന്ന ആ, സന്ദേശമാണ് പ്രധാനമന്ത്രി നൽകുന്നത്. ആത്മനിയന്ത്രണമാണ് മറ്റെന്തിനേക്കാളും ആ, നല്ല മരുന്ന് എന്ന സന്ദേശം അദ്ദേഹം തന്റെ വാക്കുകളിൽ ആ, നൽകുന്നു. രാജ്യം ഒരു കൊറോണ ആ, ഭീതിയുടെ അല്ലെങ്കിൽ പോരാട്ടത്തിന്റെ പശ്ചാത്തലത്തിൽ നിൽക്കുമ്പോൾ വിജയിക്കാൻ സാധിക്കും എന്ന് പ- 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 അദ്ദേഹം ആ, പറയുന്ന ഘട്ടത്തിലും ഈ വിധത്തിൽ പ്രതിസന്ധികളെ നേരിടാൻ ഓരോരുത്തർക്കും ചുമതലയുണ്ട് എന്നുകൂടിയാണ് അദ്ദേഹം പ്രധാനമായും വ്യക്തമാക്കിയത്. ഒപ്പം സാമ്പത്തിക മേഖല തിരിച്ചു വരേണ്ടതിന്റെ ആവശ്യകത ഇപ്പോഴത്തെ അവസ്ഥ അതിമോ ആ, ഉം, രാജ്യത്തിന്റെ അവസ്ഥ വളരെ മോശകരമായി മാറിയിരിക്കുന്നു എന്ന യാഥാർത്ഥ്യം സംബന്ധിച്ചുകൊണ്ട് അദ്ദേഹം ഓർമ്മിപ്പിക്കുകയാണ്. ഇന്ത്യയെ സംബന്ധിച്ച് അടിസ്ഥാനം വളരെ വിപുലമാണ് കരുത്തുള്ള ഒരു അടിസ്ഥാനമുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് തിരിച്ചടി വളരെ ആ, വലുതാണെങ്കിലും ഈ കൊറോണയുമായി ബന്ധപ്പെട്ട തിരിച്ചടി വലുതാണെങ്കിലും തിരിച്ചു വരാനുള്ള സാധ്യതകൾ അനന്തമാണ്. അത് ഉപയോഗിക്കാനാണ് ഭാരതം ആ, തയ്യാറെടുത്തിരിക്കുന്നത്. ആത്മനിർഭർ ഭാരത് അടക്കമുള്ള ആ, പ്രഖ്യാപനങ്ങൾ ഇതിന് അനുബന്ധമായിട്ടുള്ള ചലനങ്ങൾ രാജ്യത്ത് ഉണ്ടാക്കും. എല്ലാവർക്കും ആത്മവിശ്വാസത്തോടുകൂടിയും ആത്മാഭിമാനത്തോടുകൂടിയും പ്രവർത്തിക്കാനായിട്ടുള്ള സാഹചര്യം ഇപ്പോഴും ആ, രാജ്യത്ത് ഉണർന്നിരിക്കുന്നു എന്ന് അദ്ദേഹം വ്യക്തമാക്കുന്നു. എല്ലാവിധത്തിലുള്ള ആ, പരിശ്രമങ്ങൾക്കും ഒറ്റക്കെട്ടായി ആ, നിന്ന് പ്രവർത്തിക്കുന്ന ഇന്ത്യയിലെ ജനങ്ങളെ എത്ര അഭിനന്ദിച്ചാലും ആ, മതിയാകില്ല എന്ന് പ്രധാനമന്ത്രി ആ, വ്യക്തമാക്കുന്നു. ഒപ്പം ഈ കോവിഡ് പോരാട്ടത്തിന് അനുബന്ധ പോരാളികളായി പ്രവർത്തിച്ച എല്ലാവർക്കുമുള്ള തന്റെ നന്ദിയും കൃതജ്ഞതയും ആ, പ്രധാനമന്ത്രി ആ, ഈ അവസരത്തിൽ അറിയിക്കുകയും ആ, ചെയ്യുന്നു ഈ പോരാട്ടത്തിന്റെ മുന്നണിയിൽ നിന്ന ഓരോരുത്തരും ആ,
തീർച്ചയായും രാധാകൃഷ്ണൻ രാധാകൃഷ്ണൻ സൂചിപ്പിച്ചതുപോലെ തന്നെ നമ്മുടെ രാജ്യത്തേത് പ്രത്യേക സാഹചര്യമാണ്. വലിയ ജനസംഖ്യ നമുക്കുണ്ട് മറ്റു രാജ്യങ്ങളുമായി താരതമ്യപ്പെടുത്തി നോക്കുമ്പോൾ. എന്നിട്ടും നമ്മൾ സ്വീകരിച്ച പ്രതിരോധ നടപടികളെ വലിയ പ്രതീക്ഷയോടുകൂടി തന്നെ നമ്മുടെ വാക്സിൻ പരീക്ഷണം അടക്കമുള്ള കാര്യങ്ങളെ ലോകരാജ്യങ്ങൾ ഉറ്റുനോക്കുകയും ചെയ്യുന്നു. ഈ വലിയ പ്രതിസന്ധി ഘട്ടത്തിലും ഇളവുകളിലേക്ക് നമ്മൾ കടക്കുമ്പോൾ കാര്യങ്ങൾ നിയന്ത്രണ വിധേയമാണ്, നമ്മൾ ജാഗ്രത പുലർത്തിയാൽ എന്ന സൂചനയും പ്രധാനമന്ത്രി നൽകിയില്ലേ?
ആ, തീർച്ചയായും അദ്ദേഹം പറഞ്ഞതിൽ ഏറ്റവും പ്രധാനപ്പെട്ട കാര്യം ആ, ഇതിലെല്ലാം ആ, ഏത് വിധത്തിലുള്ള ഇളവുകൾ നൽകുന്ന ഘട്ടത്തിലും ഇന്ത്യയെ സംബന്ധിച്ച് അതിനെ പ്രതിരോധിക്കാനായിട്ടുള്ള ആ, ഒരു ആ, കർത്തവ്യമാണ് അല്ലെങ്കിൽ അങ്ങനെയുള്ള ഒരു ശക്തി രാജ്യത്തിനുണ്ട് എന്നത് തന്നെയാണ് ആ, രാജ്യം ഈ കൊറോണയെ നേരിട്ടത് ലോകത്തെ മറ്റുള്ള രാജ്യങ്ങളെ വെച്ച് താരതമ്യപ്പെടുത്തുമ്പോൾ ഇത്ര വിപുലമായിട്ടുള്ള ഒരു ജനസംഖ്യയുള്ള ഒരു രാജ്യത്തിന് ഉണ്ടാകേണ്ട ആഘാതങ്ങളൊന്നും ആ, ഏൽക്കാത്ത വിധത്തിലാണ് അല്ലെങ്കിൽ അതിന്റെ തുലവും തുച്ഛമായിട്ടുള്ള ഒരു ആ, ശതമാനത്തിൽ മാത്രമാണ് ആഘാതങ്ങൾ ഉണ്ടായത് എന്ന് പ്രധാനമന്ത്രി ആ, അവകാശപ്പെടുന്നു. ഇതിനനുബന്ധമായിട്ടുള്ള പോരാട്ടത്തിലും അതേ ആ, ആർജവത്തോടു കൂടി തന്നെ രാജ്യം ആ, അണിനിരക്കണം എന്നാണ് അദ്ദേഹം നിർദ്ദേശിക്കുന്നത്. ഇപ്പോഴത്തെ സാഹചര്യത്തിൽ ആ, പ്രതിരോധ നടപടികൾ അല്ലെങ്കിൽ ആ, ഇപ്പോൾ ഇത് പിൻവലിച്ചതുകൊണ്ട് വലിയ രീതിയിലുള്ള വ്യാപനം ഉണ്ടാകാനുള്ള സാധ്യതയില്ല. പക്ഷേ അതിനു വേണ്ടിയിട്ടുള്ള ആ, ആത്മസംയമനം എല്ലാവരുടെയും ഭാഗത്ത് നിന്ന് ഉണ്ടാകണമെന്നും അതിനു വേണ്ടിയിട്ടുള്ള പ്രവർത്തനം എല്ലാവരും നടത്തിയാൽ ഇതിനെ അതിജീവിക്കാൻ സാധിക്കും എന്നുമുള്ള ആ, വളരെ പോസിറ്റീവായിട്ടുള്ള ഒരു ചിന്തയാണ് പ്രധാനമന്ത്രി ഇന്ന് വ്യക്തമാക്കിയത്. ഇതിൽ അദ്ദേഹം ചൂണ്ടിക്കാട്ടിയ ഏറ്റവും പ്രധാനപ്പെട്ട കാര്യം ഈ ഘട്ടത്തിലും ആ, ഈ ലോക്ക്ഡൌൺ പിൻവലിക്കേണ്ട അനിവാര്യതയെക്കുറിച്ചാണ്. ആ അനിവാര്യത രാജ്യത്തിന്റെ വിവിധ മേഖലകളിൽ ആ, പ്രത്യേകിച്ച് സാമ്പത്തിക മേഖലയിൽ ഒരു തിരിച്ചുവരവിന്റെ ആ, ഘട്ടമായിരിക്കുന്നു. വലിയ തിരിച്ചടികൾ ഏറ്റിരിക്കുന്നു. ഈ തിരിച്ചടികളിൽ നിന്ന് ഉയർന്ന് മുന്നോട്ട് പോയേ മതിയാകൂ. അതുകൊണ്ട് നി- അനിവാര്യമായിട്ടുള്ള ഒരു ആ, തിരിച്ചു നടക്കലിലേക്ക് ഇന്ത്യ ആ, പോകുന്നു എന്നാണ് അദ്ദേഹം വ്യക്തമാക്കിയിരിക്കുന്നത്. ഇതിനു വേണ്ടിയിട്ടുള്ള ആ, പ്രയത്നത്തിൽ ഓരോരുത്തരും അവരുടെ കർത്തവ്യം വളരെ കൃത്യമായി പാലിക്കണമെന്ന നിർദ്ദേശവും പ്രധാനമന്ത്രി മുന്നോട്ട് വയ്ക്കുന്നു. വിവിധങ്ങളായിട്ടുള്ള പ്രതിസന്ധികൾക്ക് നടുവിലാണ് രാജ്യം ഈ കൊറോണ ആ, ഭീതിക്ക് മുന്നിൽ നിൽക്കുന്നത്. അങ്ങനെയുള്ള പ്രതിസന്ധികളെ കൂടി നേരിടാൻ രാജ്യം ആ,
ശരി.
തീർച്ചയായും.
സജ്ജമായതിനെക്കുറിച്ചും അദ്ദേഹം വ്യക്തമാക്കുന്നു. അത് ആ, ബംഗാളിൽ ഉണ്ടായ ചുഴലിക്കാറ്റിന്റെ രൂപത്തിലായാലും വെട്ടുകിളി ആക്രമണത്തിന്റെ രൂപത്തിലായാലും ഇവയെല്ലാം നേരിടാൻ രാജ്യം സുസജ്ജമാണെന്ന് കൂടി പ്രധാനമന്ത്രി അദ്ദേഹത്തിന്റെ മൻ കി ബാത് സന്ദേശത്തിൽ വ്യക്തമാക്കി.
റൈറ്റ്
ശരി.
രാധാകൃഷ്ണനാണ് ഡൽഹിയിൽ നിന്ന് വിവരങ്ങൾ നൽകിയത് ഇപ്പോൾ ആ ഈ അദ്ദേഹത്തിന്റെ അദ്ദേഹം കഴിഞ്ഞ ദിവസം പ്രഖ്യാപിച്ചിരുന്ന ആത്മനിർഭർ.